तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये बताने वाला हूं कि हमने tiktok का अकाउंट वो वाला कैसे क्रिएट करना है जिससे हम अर्निंग कर सकेंगे। जी हाँ, बहुत ज़्यादा दोस्तों ने मुझे यही कमेंट किया था कि tariq भाई tiktok का वो वाला अकाउंट कैसे बनाते हैं, उसके ऊपर एक डिटेल वीडियो बना दो। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपके सामने tiktok का वो वाला अकाउंट बनाऊंगा जिसके ऊपर आप अर्निंग कर सकेंगे। मतलब USA का TikTok account Pakistan में रहते हुए कैसे बनाना है, आज की वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ। तो बहुत ज़्यादा ऐसे दोस्त हैं जो कि tiktok से अर्निंग करना चाहते हैं, तो वो जल्दी से हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली सारी ऐसी वीडियोस उनको आसानी से मिल सके। तो चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे और जानते हैं कि tiktok का अकाउंट कैसे बनाते हैं Pakistan में रहते हुए। तो चले मोबाइल की स्क्रीन पे।
तो, तो हम आगे मोबाइल की स्क्रीन पे। तो सबसे पहले तो आपके मोबाइल में जो भी tiktok account है आपने उसको डिलीट कर देना है। आपने जब भी ये काम करना है आपके अकाउंट में tiktok पहले से इंस्टॉल ना हो, अगर इंस्टॉल है तो आपने उसको अनइंस्टॉल कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे दो फाइल्स नज़र आ रही हैं, tiktok 2.8 और tiktok premium V30। इन दोनों को आपने इंस्टॉल कर लेना है वन बाय वन जैसे मैं करूँगा। लेकिन यहाँ पे आपने इंस्टॉल करने के बाद इनको ओपन नहीं करना है, जैसे मैं करूँगा आपने सेम वैसे करना है। अगर आप सेम वैसे नहीं करेंगे तो आपका ये वर्क नहीं करेगा। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने tiktok premium V30 को इंस्टॉल कर लेना है। तो अभी आपके सामने मैं उसको इंस्टॉल करता हूं और उसके बाद आपने दूसरे को इंस्टॉल करना है। बेसिकली ये एक एप्लीकेशन प्लगइन है, आपने tiktok पे प्लगइन इंस्टॉल करना है। इसके लिए आपको कोई वीपीएन की ज़रूरत नहीं होगी और ना ही आपको किसी और थर्ड पार्टी ऐप की ज़रूरत होगी। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने एक को इंस्टॉल करना स्टार्ट कर दिया है। ये एक से दो मिनट लेगा, मैं इसको स्किप नहीं करूंगा ताकि आप लोगों को सही तरह से समझ आ सके। तो इस अकाउंट से डायरेक्ट हम USA का TikTok account create करेंगे और डायरेक्ट हमें क्रिएटर स्टूडियो का ऑप्शन मिल जाएगा, जहां पे हमारा मतलब ग्राफ वगैरह भी शो होगा और हमारी मोनेटाइजेशन टूल वगैरह भी शो होंगे। तो जैसे ही ये आपका एक इंस्टॉल हो जाए तो आपने उसको ओपन नहीं करना, आपने दूसरे पे क्लिक करके उसको इंस्टॉल करना स्टार्ट कर देना है। तो यहाँ पे मैं दूसरे पे क्लिक करता हूँ, जैसे मैं दूसरे पे क्लिक करूँगा तो उसको भी मैं इंस्टॉल करूँगा। ये देखें मैंने एक को दोबारा इस पर क्लिक किया और क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे मेरे सामने इंस्टॉल का ऑप्शन आ जाएगा, मैं उसको भी इंस्टॉल कर लूँगा। ये दोनों एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर से नहीं मिलेंगी, ये मेरे बताए हुए मेथड से आपको मिल जाएंगी। तो मैं दूसरे को भी इंस्टॉल कर लेता हूँ। यहाँ पे जैसे ही मैं इसको इंस्टॉल करूँगा तो मेरे सामने कुछ इस तरह की सेटिंग आएगी। यहाँ पे ये देख लें कुछ इस तरह की सेटिंग। सबसे पहले रीजन की सेटिंग है, आपने यूनाइटेड स्टेट्स सेलेक्ट करना है जो कि मैंने ऊपर सेलेक्ट किया वो आपको मजीद दिखा देता हूँ। आपने सेम उसी तरह सबसे पहले रीजन पे क्लिक करना है और यहाँ से रीजन यूनाइटेड स्टेट रहने देना है। जैसे ही ये इंस्टॉल होंगे आपके सामने ये ऑटोमेटिक आ जाएगी। उसके बाद फोर्स मोड आपने ऑन कर लेना है और उसके बाद रिमूव वीडियो वाटरमार्क ऑन कर लेना है और इसको आपने मतलब ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे ये लॉगिन होना स्टार्ट हो गया। यहाँ से आपने टर्म्स एंड एग्री पे क्लिक कर देना है और यहाँ से कोई अपनी मर्जी की कुछ ना कुछ चीज़ें यहाँ से चूज़ कर लेनी है जिनमें आपको इंटरेस्ट है। तो मैं आपको कहूँगा कि यहाँ पे आर्ट्स एंड साइंस और फ़नी वीडियोस वगैरह सेलेक्ट करें ताकि आपके सामने मज़ीद वो वाला ही कॉन्टेंट आए जिसमें आपको इंटरेस्ट है। और उसके बाद आपने इसको ओके कर देना। ओके करने के बाद यहाँ पे फिर एग्रीमेंट हमें मांग रहा है तो हमने फिर इसको एग्रीमेंट पे क्लिक कर देना है। वो कैसे करेंगे, यहाँ पे आएंगे, यहाँ से क्लिक करेंगे तो ये ओके हो जाएगा, ठीक है। मतलब जैसे हम अलाउ करते हैं ना नोटिफिकेशन वगैरह को, सेम उसी तरह ही आपको बार बार ये काम करना है। दो से तीन दफ़ा ये हमसे कहेगा और उसके बाद आपने इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपका अकाउंट क्रिएट हो चुका है। यहाँ पे ये देखें पहला अकाउंट मेरे पास वेरीफाइड आया और ये यूएसए का है। दूसरा अकाउंट भी आपको दिखा देता हूँ, ये tiktok की तरफ से आया है और यहाँ पे भी मतलब वो यूएसए का ही क्रिएटर का आया है। इट्स मीन कि हमारा जो रीजन है वो हंड्रेड परसेंट वर्क कर रहा है। और यहाँ पे ये देख ले, मजीद मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह मतलब ये वर्क कर रहा है। अब आप कहेंगे कि इसका प्रूफ क्या है कि ये यूनाइटेड स्टेट वाला है, तो उसके लिए मैं आपको अपनी प्रोफाइल भी ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे ये देखिए मैं प्रोफाइल ओपन करता हूँ और यहाँ से आपने किसी भी जीमेल से लॉगिन करना है। जीमेल आपका Pakistan से क्रिएट किया गया हो या कहाँ से भी क्रिएट किया हो, कोई इशू नहीं है। लेकिन मैं आपको यही कहूँगा कि आउटलुक का जीमेल क्रिएट करें और वीपीएन के साथ क्रिएट करें, उसके बाद इसको यहाँ से लॉगिन कर लें। अगर पाकिस्तानी जीमेल भी है तब भी आपका काम हो जाएगा। तो ये दोनों एप्लीकेशन आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। मैंने कमेंट सेक्शन में एक कमेंट पिन किया हुआ है, वहाँ पे जाके आप देखेंगे तो आपको ये दोनों एप्लीकेशन मिल जाएंगे। आपने वहाँ से ये डाउनलोड कर लेनी है। उसके बाद आपने यहाँ पे इसको डेट ऑफ बर्थ दे देनी है, अपना नाम वगैरह दे देना है और अपनी इन्फॉर्मेशन दे के आपने सिंपल इसको नेक्स्ट कर देना है। कोशिश कीजिएगा कि अठारह साल से ज़्यादा उम्र यहाँ से सेलेक्ट कीजिएगा, अठारह साल से कम उम्र अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो आपको ऑप्शन नहीं आएगा। उसके बाद आपने नेक्स्ट कर देना है तो आपका अकाउंट लॉगिन होना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पे ये कहेगा कि आपने अपना निकनेम जो भी सिलेक्ट करना है यहाँ पे कर लें। तो यहाँ पे ये देख लें हमारा अकाउंट भी लॉगिन हो गया। अब मैं आपको इसकी सेटिंग में जाके चेक करवा देता हूँ कि ये वाला हमारा सही क्रिएट हुआ है कि नहीं हुआ, यूएसए का क्रिएट हुआ है कि नहीं हुआ, ठीक है। ये आपसे फ़ोन नंबर मांगेगा तो आपने इसको डिक्लाइन कर देना है, आपने इसको फ़ोन नंबर नहीं देना। अगर आपने इसको फ़ोन नंबर दिया तो आपका ये इशू करेगा। और हाँ, नेक्स्ट टाइम जब भी आपने इसको लॉगिन करना है आपने वीपीएन के थ्रू या प्लगइन के थ्रू ही लॉगिन करना है और रियल tiktok इंस्टॉल नहीं करना, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखिए मैं अपनी प्रोफाइल पे जाता हूँ। यहाँ पे प्रोफाइल पे जाने के बाद यहाँ पे मैं थ्री डॉट पे क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी सेटिंग एंड प्राइवेसी। जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखाऊंगा तो यहाँ पे सबसे नीचे आप थोड़ा सा आ जाना, यहाँ पे देखें क्रिएटिव प्रोग्राम बीटा का ऑप्शन हमें मिल गया, उसके साथ tiktok शॉप का भी ऑप्शन मिल गया है और इसका मतलब ये है कि ये हमारा यूएसए का tiktok account create हो चुका है। बहुत ही आसान तरीके से मैंने आपको बताया, सेम इसी तरह आप इजीली इस अकाउंट को क्रिएट कर सकते हैं। अब आपने जो कंटेंट इस पर अपलोड करना है अपना ओरिजिनल अपलोड कर रहे हैं या अपना खुद से बना के अपलोड कर रहे हैं, पाकिस्तानी लैंग्वेज में कर लें, इंग्लिश लैंग्वेज में कर लें, जिससे मर्जी कर लें, तो आपके सामने इसकी कुछ इस तरह से आ जाएगी। तो ये फॉर्मेलिटी आपने पूरा करना है, दस हज़ार फॉलोअर आपने पूरे करने हैं और एक लाख व्यूज़ पूरे करने हैं। बस यही काम आपने tiktok से करना है और उसके बाद आपकी अर्निंग क्लेम हो जाएगी। इसकी अर्निंग लेने के लिए आप पेपाल इसके साथ अटैच कर सकते हैं। पेपाल आप यूएसए का बना लें, किसी भी कंट्री का बना लें, आपका चल जाएगा। मज़ीद इसके ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो बना दूंगा जिससे आपको ये समझ आ जाएगी कि tiktok से अर्निंग कैसे करनी है। होप्स हो कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कर दे। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, मुझे दें इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।